JPSC पीटी परीक्षा में गड़बड़ी का आरोप लगाते हुए JPSC अभ्यर्थी कई दिनों से आंदोलन कर रहे हैं, जिसके तहत सड़क से लेकर सोशल मीडिया तक अभियान चलाया गया, लेकिन पीटी परीक्षा रद्द नहीं हुई, उल्टे मेंस परीक्षा की घोषणा कर दी गई है। हमारे साथ अभी छात्र नेता देवेंद्र नाथ महतो हैं, जो शुरू से इस आंदोलन का नेतृत्व कर रहे हैं, उनसे ही जानते हैं। देवेंद्र, शुरू से ही आप नेतृत्व कर रहे हैं आंदोलन का, पीटी परीक्षा रद्द नहीं हुआ, अब मेंस की घोषणा हो गई है, क्या कहेंगे?
ये होगा, ये पैसा खा गया नहीं लोग, इतना पैसा उठा लिया, सत्तर सत्तर लाख, एक एक करोड़, दो दो करोड़, तो ये लोग कॉलम पूरा कर रहा है। ये परीक्षा नहीं है, ये कॉलम पूरा हो रहा है, सिलेक्ट हो चुका है जिसको होना है। और इसीलिए पास अभ्यर्थी भी हमारे साथ हैं जो मुख्य परीक्षा में बैठ रहे हैं। और मैं शुरू से कह रहा हूं कि सातवीं से दसवीं JPSC पूरी तरह सीट बिक गया है और ये JPSC पूरी तरह भ्रष्टाचार का अड्डा, कचरा का डब्बा बन गया है। इसका ऑपरेशन कर दिया है हम लोग, पूरा पर्दाफाश पब्लिकली आप लोग के माध्यम से इसका एक एक गड़बड़ी को हम लोग बिंदुवार जारी कर दिया है। और ये JPSC रद्द मतलब रद्द रद्द रद्द, और इस सिद्धांत पे अभी भी हम लोग अडिग हैं और ये हर हाल में ये परीक्षा रद्द होगा। अभी एडमिट कार्ड जारी होने से क्या हो जाएगा? छठी JPSC में कल परीक्षा होना था, आज शाम में हम लोग रद्द कराए हैं। ऐसा ऐसा हम लोग ने ये काम किया है, तो ये बहुत बड़ा बात नहीं है। ये कॉलम पूरा करने का कोशिश कर रहा है, जिसको चयनित किए करना उसको कर चुका है। इसलिए पास अभ्यर्थी भी जानते हैं कि हम लोग का जो जो पैसा दिए उसी का होने वाला है और जो परीक्षा लिखेंगे उसका होने वाला नहीं है। क्योंकि ये कॉलम पूरा किया जा रहा है, इसलिए वो लोग सब हमारे साथ हैं और ये JPSC रद्द होकर रहेगा। और आपको हम बता दे रहे हैं, हमने शुरू से कहा है
ये बोल रहे आपके द्वारा पोस्ट कार्ड अभियान भी चलाया गया, हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश पास आप मैसेज पहुंचाना चाह रहे थे कि वो संज्ञान लेते हुए इस पीटी परीक्षा को रद्द करे, उसका क्या हुआ?
जी, हम लोग को न्यायपालिका से भरोसा है और न्यायालय में हम लोग का न्यायिक लड़ाई भी हम लोग लड़ रहे हैं और निश्चित ही हर स्वरूप में आंदोलन लड़ा जाता है, लड़ा जाता है, तो हम लोग हर स्वरूप में लड़ रहे हैं और हमें भरोसा है कि ये हमारा पक्ष में निर्णय आएगा और ये JPSC रद्द होगा और जितने तमाम दोषी अधिकारी हैं वो सभी के सभी हटवार जाएंगे। और अन्य अगर नहीं जाते हैं और हमारे पक्ष में निर्णय नहीं आता है, सिर्फ टाल मटल होगा, तो सुन लीजिए, ये Jharkhand आंदोलन का Jharkhand है, ये Jharkhand कुर्बानी त्याग बलिदान का Jharkhand है। जिस उद्देश्य से यहाँ लड़के बलिदान कुर्बानी और त्याग और उलगुलान करके Jharkhand लिया है, उसी तर्ज पे हम लोग लड़ेंगे। और बिरसा मुंडा, सिद्धू कान्हू, नीलांबर पीताम्बर, फूलो झानो, विनोद बिहारी महतो सहित निर्मल महतो के तर्ज पे फिर एक बार उलगुलान खड़ा होगा,
तो ये माना जाए कि मतलब आंदोलन इसी तरह जारी रहेगा जब तक पीटी परीक्षा रद्द नहीं होती।
बिल्कुल होगा और वही स्वरूप देखने को मिलेगा जो स्वरूप आप कुछ दिन पहले जो लाठी चार्ज, एफ I R, नजरबंद, रात रात में जेल उल जो उठा के ले जो ले जा रहा था, और वही आंदोलन में हम लोग शुरू से कहे थे मुख्यमंत्री हमारा आंदोलन को दबाने का प्रयास कर रहे थे, हमें बाहरी बोला जा रहा था, मनुवादी बोला जा रहा था, भाड़े वाले बोला जा रहा था, लेकिन सच का ताकत और संघर्ष का ताकत देखिए, आज उसी का सत्ता पक्ष के एक एक विधायक हमारे पक्ष में, हमारे समर्थन में बयान दे रहे हैं। आदरणीय विधायक लोबिन हेम्ब्रम जी दिए हैं, राजेश कच्छप जी दिए हैं, विधायिका आदरणीय सीता सोरेन जी दी है, अभी पूर्व विधायक अमित महतो जी ने दिया है। ये तो एक उदाहरण स्वरूप है। अब देखते जाइए, देखते जाइए, Jharkhand में जब जब युवा बोला है, राज सिंहासन डोला है, तो अब आगे भी राज सिंहासन डोलेगा।
ठीक है मनोज जी, हाईकोर्ट में बहुत सारे आप लोगों ने याचिका दाखिल की थी, एक याचिका आरक्षण को लेकर भी था, तो हाईकोर्ट ने उसे भी खारिज कर दिया है। एक का फैसला सुरक्षित है, क्या लग रहा है रद्द होगा?
खारिज कहाँ किया है? खारिज नहीं किया है। आप लोगों को, आप जो जो आप लोग सु, सुन रहे हैं, <coughs> आरक्षण वाला खारिज नहीं किया है, उनको छह सप्ताह का टाइम दिया है, उस पर तो होगा।
उसमें तो छः सप्ताह का टाइम दिया गया है, ठीक है। अब तो परीक्षा आपका 28 से लेकर 30 तक तो खत्म हो जाएगा, उसके बाद क्या?
परीक्षा होबे नहीं करेगा जी। आप ही बताइए कि आपको कोरोना काल में आपका पूरा शिक्षण संस्थान बंद है, यूनिवर्सिटी में भी परीक्षा नहीं लिया जा रहा है, कोई पढ़ने लिखने तक नहीं आ रहा है, यूनिवर्सिटी परीक्षा घर से बैठ करके लिख करके दे रहा है। और ये चार हजार का लड़का में ककरो कोरोना नहीं, नहीं है।
घोषणा तो हो गया है ना, घोषणा तो कर दिया JPSC, बाकायदा नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया JPSC द्वारा।
आपको तो पिछला इतिहास आप नहीं जानते हैं। छठा JPSC चार बार की डेट का घोषणा किया था, चार बार। आज रात को कल होना था परीक्षा, सारे छात्र आ चुके थे रांची, और रात को कैंसिल हुआ था।
मतलब मानना है आपका कि जो मेंस की घोषणा हुई है वो परीक्षा होने वाली नहीं है, सीधा सीधा यही कहना।
हाँ। ये सीधा सीधा ये परीक्षा नहीं होगा जी। कोरोना काल में पगला गया है क्या कल परीक्षा ले लेगा ये? आई ये कभी नहीं परीक्षा होगी, आपको बता रहे हैं, हर हाल में ये परीक्षा नहीं होगी। और जब तक माननीय मुख्यमंत्री महोदय इसका निर्णय नहीं देंगे तब तक ये परीक्षा नहीं होगी।
चलिए, तो ये थे छात्र नेता मनोज यादव, जिनका कहना था कि कोरोना काल में परीक्षा नहीं ली जानी चाहिए और जो घोषणा की गई है वो परीक्षा भी नहीं होने वाली है, ऐसा इनका मानना है। अब देखना होगा कि 28 से 30 तारीख तक जो ली जाने वाली मेंस की परीक्षा है वो असल में होती है या नहीं। Samachar Plus के लिए कैमरा पर्सन नवल के साथ नीरज कुमार, रांची।